अस्सलाम वालेकुम। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है chicken steak with grilled vegetables and garlic rice. तो चलें हम स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम chicken steak बनाएंगे। इसके लिए chicken ब्रेस्ट के तीन से चार पीसेस ले लें और उनको आप स्टेक हैमर से अच्छी तरह से पाउंड कर लें। इस तरह से ये अच्छा सा मैरिनेट हो जाता है। जी ये देखें, इसके टिश्यूज़ ब्रेक हो जाते हैं तो फिर ये मैरिनेशन बहुत इजी हो जाती है। सारे पीसेस को आप एक एक करके इस तरह से पाउंड करें। उसके बाद इन सब पीसेस को एक बोल में डालें और मैरिनेट कर लें। मैरिनेशन के लिए इनमें आप एक टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करें, एक टीस्पून नमक डालें, साथ ही एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर शामिल करें और फिर तीन टेबलस्पून लेमन जूस यानी लीमू का रस जो है वो ऐड कर दें। जी ये देखें, अब इनको अच्छी तरह से मिक्स करके मैरिनेशन कंप्लीट कर लें। उसके बाद कवर करके एक घंटे के लिए रख दें। एक घंटे के बाद आप पैन में ऑयल डालें, तकरीबन दो टेबलस्पून, और जब वो गर्म हो जाए तो फिर उसमें chicken के पीसेस रख दें इस तरह से और इनको ग्रिल कर लें इस पैन पर ही। जी ये देखें, दोनों साइड्स को आपने हल्की दरमियानी आंच पर पाँच पाँच मिनट के लिए पकाना है। ये आप देखें, एक साइड बिल्कुल हो गई है। अब हम दूसरी साइड को रेडी कर रहे हैं। ये देखें, अब ये chicken steak जो है वो बिल्कुल रेडी है। तो चलें अब वेजिटेबल्स की तरफ आते हैं। यहाँ पर मैंने ये कुछ वेजिटेबल्स ली हैं, यानी गाजरें, ग्रीन बीन्स जिनको फलियाँ भी कहते हैं, स्प्रिंग अनियंस यानी सब्ज़ प्याज और शिमला मिर्च, उनको मैंने इस तरह कट कर लिया है। फिर आप उसी पैन में दो टेबलस्पून मक्खन के डालें और जब ये इस तरह पिघल कर गर्म हो जाए तो फिर आप इसमें ये वेजिटेबल्स ऐड कर दें और इनको हल्की दरमियानी आंच पर इस पर पका लें, यानी ग्रिल कर लें। ये आप देखें, थोड़ी थोड़ी देर बाद उनको इस तरह से आप हिलाएं और ये वेजिटेबल्स हमारी रेडी हो गई हैं। चलें अब हम garlic rice बनाते हैं। एक कढ़ाई या देचकी में दो टेबलस्पून मक्खन डालें, फिर उसमें एक टेबलस्पून चॉप किया हुआ इस तरह से आप लहसुन शामिल करें और उनको लहसुन को थोड़ी देर के लिए इसमें तकरीबन एक मिनट के लिए फ्राई कर लें। उसके बाद इसमें दो टेबलस्पून सब्ज़ प्याज छोटे छोटे काट कर ऐड करें, साथ ही एक टेबलस्पून नमक, एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर दें।
नमक आप अपना हिसाब से भी डाल सकते हैं, यानी हस्ब ज़ायका भी ऐड कर सकते हैं। इनको मिक्स करने के बाद इसमें बॉयल्ड राइस ऐड कर दें। दो कप चावल आपने बॉयल करने हैं। ये देखें, अब इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। जी, ये अब हमारे garlic rice बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। इनके साथ आप chicken steak रखें, साथ आप वेजिटेबल्स रखें और ये हमारी स्टेक प्लेट रेडी हो चुकी है। ज़बरदस्त और मज़ेदार, बहुत इजी रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you for watching this video. Take care. अल्लाह हाफिज़।